नमस्कार, Ajayastromoneyguru में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे किराना मेवे बाजार की साप्ताहिक समीक्षा के बारे में। जी हाँ, छोटी इलायची, जायफल, जावित्री, सौंठ, लाल मिर्च में तेजी, जीरा, हल्दी, बादाम, गिरी में हुई नरमी। जी हाँ, गत सप्ताह नीलामी केंद्रों पर आवक घटने से छोटी इलायची में 100 से 150 रुपए प्रति किलो की तेजी आई है। सर्दी में सौंठ की खपत बढ़ जाने से इसमें भी 500 रुपए क्विंटल की और तेजी आ गई है। लाल मिर्च में 200 से 300 रुपए तेज बोली गई है। इसके अलावा जायफल में भी 10 रुपए और जावित्री में 50 रुपए प्रति किलो की बढ़त लिए बाजार बंद हुआ। Ajayastromoneyguru 42 commodities पर काम करके आपको सारी जानकारी उपलब्ध कराता है दोस्तों, इसलिए हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आगे बढ़ते हैं। जीरा रिकॉर्ड तेजी के बाद मुनाफा वसूली बिकवाली से 10 से 11 रुपए प्रति किलो घट गया है और थोड़ी मजबूती लिए बाजार बंद हो गया है। सौंफ, मेथी भी मजबूत रहे। वहीं मेवा बाजार में बुकिंग घटने से बादाम, कैलिफोर्निया गिरी और गुरबंदी में भी 15 से 20 रुपए प्रति किलो की गिरावट देखी गई। अन्य में भी मिला जुला रुख रहा। सप्ताह के सभी नीलामी केंद्रों पर छोटी इलायची की आवक घट गई है। दूसरी ओर ग्वाटेमाला में भाव बढ़ने से भारतीय छोटी इलायची में निर्यात मांग बढ़ गई है, जिसके चलते 100 से 150 रुपये बढ़कर छोटी इलायची साढ़े छह एम एम नौ सौ पचास और एक हजार रुपये प्रति किलो हो गई है। 8 नंबर के भाव भी 1650 से लेकर 1750 रुपये प्रति क्विंटल ऊपर बोले गए। सच्चाई यह है कि नीचे वाले भाव में दक्षिण भारत से आवक काफी घट गई है और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भारतीय छोटी इलायची के पड़ते लगने से निर्यातकों की चौतरफा मांग बढ़ गई है। यही वजह है कि बाजार नीचे वाले भाव से काफी तेज हो गया है। अब एक बार माल बेचकर मुनाफा ले जाना चाहिए। इसके अलावा जायफल एर्नाकुलम लाइन के तेज समाचार से 10 रुपये बढ़कर 740 से लेकर 760 रुपये प्रति किलो हो गया है। जावित्री लाल फ्लावर भी 1950 से बढ़कर 2000 रुपये प्रति किलोग्राम हो गया है। वहीं सिंगापुरी माल भी 25 से 30 रुपये की सुर्खी तेज दर्ज की गई है। इधर लाल मिर्च गुंटूर लाइन से परते न मिलने और यहाँ शादियों की मांग निकलने से 200-300 रुपये बढ़कर 23,000 रुपये और 341 नंबर 26,200 रुपये प्रति क्विंटल हो गया है। जीरे में आई रिकॉर्ड तेजी के बाद नई फसल ऊंझा मेहसाना लाइन में तैयार खड़ी होने से मुनाफा वसूली बिकवाली आ गई है, जिसके चलते उत्पादक मंडियों में 17 से 18 रुपये प्रति किलोग्राम की गिरावट दर्ज की गई है। इसकी वजह से यहाँ भी नीचे वाला माल 326 से मिलकर तीन सौ तीन सौ छब्बीस से गिरकर 315 रुपये नीचे हो गया है। वहीं बढ़िया माल भी 378 से घटकर 365 रुपये बनने के बाद 367 रुपये प्रति किलोग्राम बोला गया है।
हल्दी भी वायदा बाजार टूटने से यहां सतहत्तर सौ रुपये गिरकर चौहत्तर सौ रुपये बनने के बाद छिहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल एस एज it is बिल्टी में बिकने की खबर थी। मोटी फसली मोटी फली तीन सौ रुपये तेज बोली गई है। मेवा बाजार में बादाम कैलिफोर्निया में बुकिंग रेट घटने से लगातार आयातकों की बिकवाली बनी।